यहां पर हम बैठे हैं बाते करने के लिए किस वज़े से इस वज़े से बैठे वे हैं बिकास के I am so proud कि आप यहां पर पहुचे हैं आप जब यहां पर सामने बैठे हैं तो मुझे वो सारे पल मेरे आखों के सामने फ्लैश कर रहे हैं वह आपका YouTube session में आना और chat में धेर सारा प्यार भढ़ना और धेर सारे discussion करना वहां से लेकर के फिर Telegram पर धेर सारे doubts discuss करना बहुत सारी बाते हैं जो आउटलार्स प्रोगाम में आप लोग से discuss हुई हर एक चिस flash करती है at the moment जब कोई सामने बैठता है तो उस इंसान से जो bonding होती है हमारी वो जो भी highs and lows और जो भी moments हमने शेर कि होते हैं उस वज़े से होती है तो मैं जानता हूँ कि आप लोग के story कितनी inspirational है particularly मेरे लिए और बाकि जो लोग जानेंगे definitely उनके लिए भी हो जाएगी तो ये definitely एक बहुत ही proud वाला moment है कि बैठे हैं आज finally आप अपने अपने college में है but यहाँ पर इसलिए नहीं बैठे हुए हैं क्योंकि आप अपने college में गए हैं आप IT में हैं और इस वज़े से हम यहाँ पर नहीं discussion कर रहे हैं आप नहीं भी होता है इसलिए उसने कैसे setbacks को come back में convert किया और कैसे अपने lows में उन टाइम में जब के परशान थे depressed थे और ऐसा लग रहा था कि अब आगे पता नहीं चीज़े कह रही होंगी के नहीं होंगी और still तुमने जो fight किया वो moments तुम्हें build करते हैं वो moments जब तुम्हें लगता है कि in moments में अब तु चला नहीं जा रहा है बड still तुम फैसला लेते हो चलने का वो moments तुम्हें build करते हैं तुम्हारी गल्तियां जो तुम्हें बाद में फील कर आते कि यह गल्ति नहीं होनी चाहिती हो गई रिग्रेट किये भिना तुम्हें सीखा और सीख कर आगे बढ़े तो मैं चाहूँगा कि भी हम जो यहां पर discussion कर रहे हैं इस तरह के discussion हो रहे है वारे वीश में तुम्हारे college पहुशने के बाद तो अब flashback करो वापस जाओ मुझे अपने वो mistakes बताओ किसी भी इनसान के स्टोर्य और अब जही रेस्पेक्ट में जही इस रिलेटेट अगर हम बात्षीत कर रहे हैं तो जर्नी तो हमारी अभी जही वाली है लाइफ ली जर्नी तो भी चली रही है डेफिनिटली वह लाइफ ली जर्नी थी बट हम कभी पूरा थेस्ट नहीं जी देटे थे थे युष्शन पूरा तीन गंटे स्टोर्ण के लाइफ के लिए थे हमारा सिजिग स्टी थे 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 वह स्ट्रॉंड थे बहुत दीग पातब तो ऐसा होता है हम ए वान आच 30 मिनट्स हम सिजिग से कर लेते थे कुप्रिट हो जाता था उसमें और उसके बाद 30 मिनट्स हम मैच बाइप करके चाहिए बट वह से उता रहा है तो दो गंटे बाद हम टेस्ट को सम्मेट कर वीचे और यह ऐसा नहीं कि हमने डिसेंबर जो जैनुबरी टेस्ट ही उस तक हुआ कि एडवांस टेस्ट भी होता र तो मिताली जो प्रॉब्लम आपने बताई उस प्रॉब्लम के सॉलुशन के यह आपने क्या-क्या था वो जानना है थोड़ा सा एक्सप्लेइन करते हुए अच्छे-स रगाली कोशिच कीचि कि कैसे आपने इसको सॉल्व कैसे करने कोशिच कि क्या और रिंट तक सॉल्व हो तो हमने इसको ठीक किया कि हमने कुछ न को चैप्टर्स बढ़ानी मैक्स में जिसे कि थोड़ा टाइप सॉल्विंग करने को मिल जा लगा था टेस्ट में जिसे हमारा 2.5 आवर्स तक चल लगा था टेस्ट ऐसे जही मेंस तक तो हो टू आवर्स तक था तर जही मेंस के बाद सब्सक्राइब करने लाग बन गया ना इस प्रॉब्लम का सॉल्विशन पूरी तरह से तो नहीं निकला और यही बहुत नाच्रल से चीज़ है ऐसा नहीं कि तुम्हारे प्रॉब्लम्स जो है वो पूरी तरह से सॉल्व हो जाएंगे अंट तक बर तुम्हें समझना है कि त प्रोग्रेस होते जा रहा है तो मैं उसको लेकर थे अपने आपको समझाना पड़ेगा वह गिल्ट ट्रैप नहीं होना चाहिए कि इतना ही प्रोग्रेस हो रहा है यह फार फार बेटर क्योंकि उस टाइम पिरेड में में दीमें और एडवांस के बीच में तुम्हारा वह बहुत बड़ी छीजह होती है। ठीक है अप अपनी lezak के बाड़ी Merci अपनी सबसे बड़ी wrong आपनी सबसे बड़ी mistake सामने रखी वयसे आपनी सबसे बड़ी lezak बदाओ और उसको सब्सक्व में कोशिश की कहां तक विजुशë की कहां तक six well थे बहुत जय्दाइ निकाल देती थी और निकाल देती थीए। जब मैं एक्टॉल एक्संग लेना स्टार्ट करती थी तब बहुत न जुका झुका था ये प्टार्टीड में तो सुच थी थी कि यहाएंसे करना जिकाना कब करना हैं कर I vision लेकिन धीरे बाद में जब करने लगती थी तब रियाईज हो था कि इतनी ओवर प्लैनिक को फाइदा नी हो रहा है तो ये इतनी तर जो टाइम दिया है वो एक तरीके से बेस्ट हो रहा है तो फिर ये बहुत ज़्यादा दे दिया था अब तो टाइम लेकिन नेक्स टाइम स धिरे दिरे इनको कम करती थी तो लास्ट में जाते जाते एडवांस से पहले तक अईसा हो गया था कि इतना जादा तो टाइम में नहीं दे दी थी बिस मैं रॉफ प्लैनिंग कर लेटी थी कि ये करना और एक्शन स्टार्ट करती थी क्योंकि एक्शन जल्दी लेती थी तो तो गलतियां जल्दी होती थी और गलतियां जल्दी होती थी तो सीखती जादा थी और फिर प्लानिंग उसके बेसिस पे धीरे-धीरे सही हो जाती थी तो यही था कि प्लान इतना भी नहीं करना है एक्शन जल्दी लेना है फिर प्रोग्रेस करते करते चीजें अपने आप सह यो जो जाओवाल